Hello Aries, welcome to my channel Dream Tarot and ये आपकी December मंथ की रीडिंग है, न्यू मंथ रीडिंग, और ये एक जनरल रीडिंग होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है। आपसे खुद मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो, तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप उसे मेरे Instagram पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। So let's start your reading. देखते हैं कि आपके लिए क्या मैसेजेस आते हैं फॉर मंथ ऑफ December में। Messages for Sagittarius in month of December. Okay, messages for Sagittarius, sorry Aries sign. Aries के लिए क्या मैसेजेस हैं December मंथ में? आई जस्ट स्टार्टेड रीडिंग, तो ये पहला ही साइन है जिनकी मैं रीडिंग कर रही हूँ। कोई भी दूसरे साइन के हवाले से मैंने नहीं सोचा है, सैजिटेरियस के बारे से भी मैंने नहीं सोचा था, तो ये एरीज साइन की रीडिंग है। ओके, सो देखते हैं कि क्या मैसेजेस आते हैं। सेल्टिक क्रॉस के स्प्रेड से ही आपकी ये रीडिंग होगी। What are the messages for Aries for the month of uh, December 2022? Last month of this year. कितनी जल्दी कितनी जल्दी जो है वो ईयर भी ख़त्म हो गया। तो तो देखते हैं कि आपके लिए क्या मैसेजेस आते हैं December मंथ में। एरीज एरीज के लिए क्या मैसेजेस हैं for the month of December 2022। Okay, month of December 2022 में एरीज के लिए क्या मैसेजेस हैं। सेल्टिक क्रॉस के स्प्रेड पे मैं ये रीडिंग करूँगी आपके लिए। ओके, अंडरनीथ आपके पास जो है वो है eight of swords. So okay, seven of swords, eight of swords, Aries. So आपको लाइक uh, अगर आपकी रिलेशनशिप uh, में कोई ब्रेकअप सिचुएशन है और ईगो, किसी की ईगो की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, तो आपको इसमें केयरफुल रहने की ज़रूरत है। लाइक uh, किसी की स्टूबर्न एनर्जी की वजह से आप में और आपके रिलेशनशिप में कुछ क्या कहते हैं ब्रेकअप वाली सिचुएशन बनी हो, कुछ हाइडिंग सिचुएशन है, आपको लाइक कोई आपको मैनिपुलेट कर रहा है आपके माइंड को जो है वो नेगेटिव बनाने के लिए, या फिर आपके कोई आपकी अथॉरिटी फिगर्स हैं, चाहे वो आपके घर के फैमिली के लोग हों या लाइक आपकी फैमिली में जो कोई आपका बड़ा है उनको आपके बारे में कुछ मैनिपुलेशन मैनिपुलेट किया जा रहा है, या फिर आपकी वर्क प्लेस पे ऐसी कोई सिचुएशन है कि आपके हवाले से नेगेटिव किया जाए, या फिर आपको आप आपको नेगेटिव किया जा रहा है किसी के हवाले से, या फिर आपके PARTNER को आपके हवाले से नेगेटिव किया जा रहा है, ठीक है। इस तरह की कोई एनर्जी हो सकती है ARIES के लिए। सो, देखते हैं कि बाकी मैसेजेस आपके लिए क्या आते हैं। Page of swords, seven of cups, yes, queen of wands and ace of pentacles, empress, two of swords, three of cups, three of pentacles, three की एनर्जी है, seven of pentacles, the lover, okay, the lover, और ये आपके लिए दो कार्ड आ गए हैं यहाँ पे। तो ओके, सो होप कि आप सारे कार्ड्स देख सकते हैं, if you are able to see them. Okay, so hope कि आप सारे कार्ड्स देख सकते हैं अब। तो जैसे मैंने कहा कि आपको यहाँ पे या तो आपको नेगेटिव किया जा रहा है या फिर आपके PARTNER को किया जा रहा है। यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है कुछ लोगों के लिए, ठीक है, आपके लिए भी है और आपके पर्सन के लिए भी, दोनों के लिए थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है। इट्स लाइक कोई मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है, कोई किस, किसी के ऊपर नज़र रखा हुआ है, या तो आप हो सकते हैं, आप, आप लुक बैक कर रहे हैं अपने PARTNER की तरफ से कुछ न्यूज़ सुनने के हवाले से, लेकिन आपको कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा हो रही है क्योंकि आप, आपके पास हो सकता है कन्फ्यूजन है, या फिर अगर आप अपने अदर ऑप्शंस को एक्सप्लोर करने के हवाले से सोच रहे हैं, लेकिन ये एक चैलेंज हो सकता है आपके लिए। सो, यहाँ पर जो मैं देख रही हूँ आपके लिए, आप अपनी स्टार्ट ऑफ द मंथ में आप अपनी जो है पूरी एनर्जी में हो सकते हैं ARIES. लाइक आप अपने जो आपकी फायरी नेचर है, आपकी जो ओरिजिनल नेचर है, उसमें आपकी फायर फायर जो आपकी एलिमेंट है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हो सकता है। आप बहुत ज़्यादा एक्शंस ले सकते हैं अपने लिए, अपने सेल्फ पर, अपनी सेल्फ ग्रोथ पर वर्कआउट कर सकते हैं। इसके अलावा जो आपके एक्शंस हैं वो बहुत ज़्यादा, आप अपने लिए एक बोल्ड एक्शन ले सकते हैं। आप अपनी अगर कोई भी काम कर रहे हैं, अपनी ग्रोथ पे वर्कआउट कर रहे हैं, जैसे कि मुझे नज़र आ रहा है कि स्टार्ट ऑफ द मंथ में आप अपनी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा वर्कआउट कर रहे हैं, ठीक है। और आप बहुत ज़्यादा क्रिस्मेटिक पर्सनालिटी हो सकते हैं जो कि बहुत से लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं। लगे कभी कोई नया PARTNER आप ढूंढ रहे हैं तो आप अपनी तरफ बहुत से लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हैं। आपकी ये आपकी पर्सनालिटी ऐसा एम्प्रेस लाइक पर्सनालिटी है, चाहे मेल है फीमेल है, आपकी पर्सनालिटी एम्प्रेस लाइक है, ठीक है। आप बहुत से न्यू लोग अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं, कोई न्यू ऑफर्स भी आ सकती हैं आपको, कमिटमेंट ऑफर्स भी आ सकती हैं in start of the month में, जो कि लॉन्ग टर्म स्टेबल रिलेशनशिप आपको दे सकती हैं। इसके अलावा ये आपके बिजनेस ग्रोथ भी हो सकती है कि अगर आप बिजनेस करते हैं, कोई काम करते हैं तो उसमें भी ग्रोथ हो सकती है, um, ठीक है। और अगर लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि um, आपके जो पास की सिचुएशन है उसमें आपका ब्रेकअप हुआ है और अब आप जो है नेगेटिव होके भी सोच रहे हैं, या तो आपके PARTNER किसी ने आपको मैनिपुलेट किया और आप आपका माइंड नेगेटिव हो चुका है अपने PARTNER की तरफ से, लेकिन आम, लेकिन आपके आपकी पर्सनालिटी की वजह से आपके पास और मज़ीद ऑफ़र्स आ सकती हैं, न्यू लोगों की तरफ से आ सकती हैं और आप उन्हें कंसीडर करने के बारे में सोच रहे हैं। लाइक आप भी उनको कंसीडर करने के हवाले से सोचना शुरू कर रहे हैं और आप उनके ऊपर स्पाई कर सकते हैं, उनके बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं कि कौन सा पर्सन आपके लिए बेस्ट रह सकता है। तो यहाँ पे चॉइस करना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है। मिडल ऑफ द मंथ में, DECEMBER के मिडल ऑफ द मंथ में आपको चॉइस करना थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है। आपके माइंड में हमेशा से है लॉन्ग टर्म कमिटमेंट, लाइक आप जस्ट फ्लिंग और शॉर्ट रिलेशनशिप्स नहीं चाहते हैं, आप एक लॉन्ग टर्म स्टेबल कमिटमेंट चाहते हैं, ठीक है। तो ये आपको नहीं मिल रही, इसलिए आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो सकते हैं। आप आपके जो अदर ऑप्शंस हैं उनमें से आपको किसी से कमिटमेंट नहीं मिल रही है तो आप इस हवाले से बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आप अपने फ्रेंड्स गैदरिंग में बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। आपको वहाँ से जो है ऑफ़र्स और कमिटमेंट्स भी आ रही हैं। आम, हो सकता है कि अगर कमिटमेंट्स भी आपको मिल रही हैं तो आप उनमें भी कंफ्यूज्ड हैं, ठीक है। लाइक बहुत से लोगों की तरफ से कमिटमेंट्स भी आ सकते हैं आपको, तो आप उन कमिटमेंट्स में भी कंफ्यूज है कि कौन सी बेहतर है। तो आप राइट पर्सन का वेट वेट करें। आपके लिए एडवाइस है फ्रॉम द universe कि आपको राइट पर्सन का वेट करना चाहिए, थोड़ा सा और वेट करना चाहिए। जो भी आ रहा है उस पर आपको जस्ट रिलाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको क्या चाहिए, आपको एक सोल कनेक्शन और कमिटमेंट चाहिए, ठीक है। इसीलिए ये आपकी डिमांड है कि आपको एक एक ऐसा पर्सन चाहिए जो आपको समझे भी, आपकी आपका सोलमेट हो, आपका ट्विन फ्लेम हो और आपके आपको कमिटमेंट भी दे, जिसके साथ आपका लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप हो। तो ये आपकी जो है वो डिज़ायर है। तो इसके लिए universe आपको कह रही है कि आप थोड़ा सा वेट करें, ठीक है।
या फिर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव होकर सोच रहे हैं हर किसी के बारे में, जैसे यहाँ पर है कि आप नेगेटिव होकर सोच रहे हैं और आपको हर किसी पे ब्लाइंडली ट्रस्ट भी नहीं करना है, ठीक है। आप किसी पे ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहते क्योंकि आप अपनी ग्रोथ पे वर्कआउट करना कर रहे हैं, तो अपने सेल्फ वर्थ को आप जानते हैं और ठीक है, इसलिए आपको जो चाहिए वो आपके लिए क्लियर है। अगर कोई आपको ये चीज़ ऑफ़र कर देता है, ये दोनों चीज़ें आपको जो जो भी ऑफ़र करेगा वही आप उस पर्सन को एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ पर इनडिसाइसिव है, लाइक इनडिसाइसिवनेस है एंड ऑफ द मंथ में आपको, क्योंकि आपको कोई राइट PARTNER सही जो है वो आप चूज़ नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे चैलेंज यही है कि आपको चूज़ करना है, बहुत सी चीज़ें आपके सामने, बहुत से ऑफर्स आपके सामने, लेकिन चूज़ करना बहुत ज़्यादा आपके लिए मुश्किल है। तो या सो हो सकता है आप किसी पास्ट पर्सन पे भी स्टक हुए हैं, इसी वजह से आप चूज़ नहीं कर पा रहे हैं और आप स्टिल उस पर्सन का वेट कर रहे हैं। ऐसा भी कुछ लोगों के लिए साथ सिचुएशन हो सकती है, इसलिए आप यहाँ पे इनडिसाइसिव हैं। तो यहाँ पर देखते हैं कि आपके लिए रोमांस एंजल ऑरिकल मैसेज क्या है। What is the romance angel oracle message for Aries sign in month of December? Okay, heart to heart conversation, ठीक है, यहाँ पे हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है। अगर आपको कोई पर्सन अपने लिए चाहता है, आपको लगता है कि आप वो पर्सन आपके लिए परफेक्ट है, आपको कमिटमेंट दे सकता है, तो आपको हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करनी है उस पर्सन से। यहाँ पे अगर कोई पास्ट पर्सन भी वापस आ रहा है कमिटमेंट के लिए, तो आपको उसके साथ हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करनी चाहिए। Make the effort, great love is worth taking the step you are taking, guided to take. यहाँ पे ये तो यही है कि आपको राइट पर्सन का वेट करना चाहिए, guidance है आपके लिए, लेकिन आपको एफर्ट भी डालनी चाहिए। लाइक like, अगर कोई आपके पास रिलेशनशिप है ऑलरेडी, तो उसमें आपको एफर्ट डालनी चाहिए ताकि आप रिलेशनशिप पे आगे बढ़ सकें। जैसे मैंने कहा कि कोई थर्ड पर्सन अगर मैनिपुलेट कर रहा है तो उसकी मैनिपुलेशन में ना आए बगैर आप अपने रिलेशनशिप में एफर्ट डालें ताकि आपका रिलेशनशिप स्टेबल हो, ठीक है। तो मूनोलॉजी से एक कार्ड लेते हैं for you Aries. Nothing yet is set to stone, like अभी भी कुछ भी सेट नहीं है कि क्या होना चाहिए, क्या होगा या क्या नहीं होगा। या अगर आप दोनों में ब्रेकअप भी हुआ हुआ है, अगर आपके पास पर्सन से आपका ब्रेकअप हुआ हुआ है, तो अभी भी कुछ भी डिसाइडेड नहीं है, ठीक है। आप एफर्ट करें अगर इस रिलेशनशिप में, पास्ट के रिलेशनशिप में अगर आप एफर्ट करें तो इसमें आपको बेहतरी नज़र आ सकती है, कमिटमेंट नज़र आ सकती है, ठीक है। It's time to release negativity, यानी ये टाइम है कि आप नेगेटिविटी को रिलीज़ करें अपनी लाइफ से जो कि आपने अपने माइंड में रखी है। अगर किसी थर्ड पर्सन ने आपको मैनिपुलेट किया है तो और कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश की है तो आपको जानने की ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। आप पूरी तरीके से इंफॉर्मेशन लें, ठीक है। um, हो सकता है आप आपके PARTNER को किसी ने मैनिपुलेट किया है कि आप किसी और के साथ हैं, या फिर आपको कोई मैनिपुलेट कर रहा है कि आपके PARTNER किसी और के साथ हैं, तो आपको अपनी तरीके से पूरी जाँच पड़ताल करनी चाहिए, ना कि आपको कंफ्यूज होना चाहिए। तो तब जाकर आपको जो है कुछ रियलाइजेशन हो सकती है, नेगेटिविटी रिलीज़ हो सकती है। फिर आप एफर्ट करें तो आपका जो love life है उसमें बेहतरी आ सकती है, कमिटमेंट भी आपको मिल सकती है। आपको हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करने की ज़रूरत है, जैसा मैंने कहा। So Aries, that was your reading. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.